Olympiad एवं world power championship के लिए शिक्षकों का Registration kese kare. जैसे कि हमें पता है कि जो Olympiad की प्रतियोगिता है लास्ट ईयर से प्रारंभ हुई है, जिसमें छात्र इस प्रतियोगिता में सम्मिलित हो सकते हैं और इसके लिए स्तर निर्धारित किए गए हैं। जैसे हम देखें तो कक्षा दो से आठ तक के छात्र इस प्रतियोगिता में शामिल हो सकते हैं और इस संबंध में राज्य शिक्षा केंद्र के द्वारा भी सत्र 2023-24 के लिए जो Olympiad प्रतियोगिता है इसका आदेश जारी कर दिया गया है, जिसमें संभावित तिथियां बताई गई है। अब तिथि की यदि हम बात कर लें तो प्रथम चरण जो कि जन शिक्षा केंद्र स्तर पर आयोजित होगा, इसकी तिथि इसमें निर्धारित की गई है 19 अगस्त 2023। और जो द्वितीय चरण है जो कि जिला स्तर पर होना है, इसकी जो तिथि इसमें बताई गई है 28 और 29 सितंबर 2023, दिन गुरुवार और शुक्रवार। इस दिन संभवतः जो प्रतियोगिता है वो आयोजित हो सकती है। आदेश में यदि हम देखें तो पूरा पाठ्यक्रम और इसके अतिरिक्त प्रतियोगिता किस प्रकार से आयोजित की जाएगी, इस संबंध में विस्तृत निर्देश दिए गए हैं। साथ ही हम देखें कि कक्षा दो से आठ तक के छात्रों को इस प्रतियोगिता में सम्मिलित करा सकते हैं। अब इसमें भी अलग-अलग, अ, स्तर होते हैं, जैसे कक्षा दो और तीन के लिए एक स्तर होगा, कक्षा चार और पाँच के लिए दूसरा स्तर होगा, वहीं कक्षा छः से आठ के लिए तीसरा स्तर होता है। तो इस प्रकार से तीन स्तर इसमें निर्धारित किए गए हैं। आइए देखते हैं कि इस प्रतियोगिता के लिए जो Olympiad है और world power championship है, इसके लिए सबसे पहले तो शिक्षकों को अपना Registration करना होगा और इसके उपरांत ही छात्रों का Registration किया जाएगा। तो आइए देखते हैं कि शिक्षकों का Registration कैसे करना है। इसके लिए आपको सबसे पहले तो किसी भी ब्राउज़र को ओपन करके इसमें rsk पोर्टल सर्च कर लेना है। rsk पोर्टल जैसे पूर्व में आप सर्च करते आए हैं, एड्रेस बार में टाइप करें rskmp dot in, इतना टाइप करके इसे सर्च कर लें। जैसे हम सर्च करेंगे हम लॉगिन पेज पर आ जाएंगे, जहां हमें अपने यूनिक आईडी और जो हमारे एजुकेशन पोर्टल पर जन्म तिथि अंकित है वो पासवर्ड हमें इसमें फिल करना है, अर्थात डेट ऑफ बर्थ हमें पासवर्ड के रूप में अंकित करना होगा यदि हमने अपना पासवर्ड चेंज नहीं किया है तो। और इसके उपरांत जो कैप्चा कोड दिया है इसे फिल करके लॉगिन पर क्लिक कर देना है। तो हम लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के लिए हमने अपना जो यूनिक आईडी है और जो डेट ऑफ बर्थ है वो फिल किया और जो कैप्चा कोड इसमें दिया है इसे फिल कर देते हैं। और इसके उपरांत सिंपली जो लॉगिन वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर दें। अब जैसे ही हमने क्लिक किया तो आप देखेंगे कि कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हमारे सामने आया है, जहां आप देख सकते हैं कि थर्ड ऑप्शन दिया गया है Olympiad का। अब जैसे ही हमने इस पर क्लिक किया तो इसका एक सब ऑप्शन आया है English WPC world power championship. अब यहाँ पर क्लिक करने के उपरांत आप देखेंगे कि साइड में दो ऑप्शन और आ चुके हैं, पहला है Teacher Registration का और दूसरा स्टेटस समरी का। तो पहले ऑप्शन पर क्लिक करके शिक्षक अपना Registration कर पाएंगे और जो सेकंड ऑप्शन है इससे रिपोर्ट चेक कर सकते हैं। तो शिक्षकों को अपना Registration करने के लिए पहले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे हमने क्लिक किया तो जिस, अ, लॉगिन आईडी से हमने लॉगिन किया है उस शिक्षक की सारी डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। आप देखेंगे कि यहाँ पर जो शिक्षक है उनका जो यूनिक आईडी है वो दिया गया है, उनका नाम, date of birth, designation, mobile number वो दिया है। आपको इसमें करना क्या है, दो एंट्री करना है मात्र। पहली जो एंट्री इसमें करना है, आपको अपना व्हाट्सएप नंबर इसमें ऐड करना होगा, क्योंकि इसी नंबर पर जो व्हाट्सएप नंबर इसमें आप ऐड करेंगे, इस नंबर पर आपको कुछ लिंक प्रोवाइड की जाएगी जिसकी सहायता से आपको छात्रों का अभ्यास कराना होगा। और इसके उपरांत आपको एक ऑप्शन और इसमें चयन करना होगा कि आप किस वर्ग समूह को पढ़ा रहे हैं। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो इसमें पहला जो स्तर दिया गया है कक्षा दो से पाँच के लिए, दूसरा जो दिया गया है कक्षा छः से आठ के लिए, और यदि आप दोनों ही स्तर के छात्रों को पढ़ा रहे हैं तो तीसरा जो ऑप्शन इसमें दिया गया है इसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। क्योंकि हम कक्षा छः से आठ के लिए Registration करना चाह रहे हैं तो हम सेकंड ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे और अपना जो व्हाट्सएप नंबर है इसे भी फिल करेंगे और इसके बाद में रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही हम रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो एक पुष्टिकरण के लिए मैसेज आएगा कि मैं अपने आप को शिक्षक के रूप में English Olympiad world power championship 2023-24 में पंजीकृत करना चाहता हूं। आपको यस कंफर्म it इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब जैसे ही आपने क्लिक किया तो Registration सक्सेसफुल का मैसेज यहां पर आ जाएगा। आप देख सकते हैं Registration डन सक्सेसफुली। अब आपको ओके कर देना है और ऊपर भी मैसेज दे दिया गया है कि you have registered successfully, अर्थात आपका जो Registration है वो सफलतापूर्वक rsk पोर्टल पर हो गया है। साथ ही इसमें हम बता दें, जैसे विषय की हम बात करें तो विषय के संबंध में भी आदेश में बताया गया है। जैसे कक्षा दो से तीन के लिए, कक्षा दो और तीन के लिए अंग्रेजी, हिंदी एवं गणित विषय में प्रतियोगिता होगी। वहीं कक्षा चार और पाँच में अंग्रेजी, हिंदी, गणित एवं पर्यावरण जो विषय है इसमें प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी। और कक्षा छः से आठ के लिए हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी, विज्ञान, गणित एवं प्रश्न मंच, इस प्रकार से यदि हम देखें तो कुल छः विषय इसमें दिए गए हैं माध्यमिक स्तर के लिए। तो इस प्रकार बहुत ही आसानी से हम rsk पोर्टल पर शिक्षकों का Registration Olympiad के लिए कर सकते हैं। आशा है जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।